लोकसभा चुनाव के बाद अब हरियाणा विधानसभा चुनाव की बारी है और सभी राजनीतिक दल हैं जो लगातार जनता के बीच पहुंचने लगे हैं और जो है चुनावों की तैयारी में जुट गए हैं। हमारे साथ हरियाणा के Badkhal विधानसभा से विधायक seema trikha जी हैं, इनसे जानेंगे कि आखिर अब BJP किस और आगे बढ़ रही है और क्या क्या जो मुद्दे हैं इस बार जो जनता के लेकर जा रही है। सर मैडम जी।
सबसे पहले तो मैं आपके माध्यम से फरीदाबाद की तमाम जनता, विशेष तौर से बडकल के निवासियों का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ, क्योंकि दो हज़ार चौदह में उन्हीं के माध्यम से मुझे मौका मिला भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से आदरणीय मनोहर लाल जी के नेतृत्व में बडकल को सेवा देने का। और हम इन पाँच वर्षों में पिछले पचास वर्षों का जो भी बैकलॉग था उसको हमने दूर करने का एक प्रयास किया। अगर मैं बोलूँ तो बडकल के अंदर ये पहली बार हुआ है कि पचास साल के हरियाणा में बडकल सब डिवीज़न बना, तहसील ला कर के दिया गया। फिर केंद्र से हमें पासपोर्ट आता है, लेकिन इसकी मांग उठाई गई थी हमने बडकल की विकास रैली में, उसको कृष्ण पाल जी, आदरणीय सुषमा स्वराज जी और आदरणीय मनोहर लाल जी के माध्यम से पूरा किया गया। फिर बडकल झील एक बहुत बड़ा इशू था जिसको हमने अभी जा कर के स्टार्ट किया और वो काफ़ी हद तक बढ़ भी चुका है वो कार्यक्रम आगे। और इससे आगे चलेंगे तो वार्ड नंबर इक्कीस का एक बहुत बड़ा इलाका जिसमें ना कभी सीवरेज लाइन डली और ना कभी सरकारी पीने के पानी की लाइन, लगभग सैंतीस करोड़ से हमने ये काम भी किया। और सबसे बड़ी विशेष उपलब्धि जिसे मैं बडकल झील को भी मानती हूँ, और उसके साथ साथ हम लोग दो यूनिवर्सिटीज़ लेकर के आए। पहली यूनिवर्सिटी जो बडकल को दी गई तो उसके एवज़ में दुधोला गांव ने हमें बयासी एकड़ ज़मीन दे दी और हमने वो यूनिवर्सिटी दुधोला में शिफ्ट करी। और हाल ही में शीघ्र ही आदरणीय मुख्यमंत्री जी Y M C A university का उद्घाटन Badkhal विधानसभा के भाकड़ी गांव में करने जा रहे हैं। तो ये दो बहुत विशेष उपलब्धियां। और जब मैं हाउस में पहली बार पहुंची और मुझे पहली बार बोलने का मौका मिला तो मैंने ये दोनों विषय उसमें रखे थे। तो हमने एक प्रयास किया कि लोगों को सड़कों का मार्ग सरल मिले, पानी की व्यवस्था पहले से बेहतर हो और सीवरेज व्यवस्था भी हम दे पाएँ और रोशनी भी आप देखते हैं और सफाई में भी हम प्रयास रहते हैं, क्योंकि अभी हम ये बोल सकते हैं कि सफाई में अभी और ज़रूरत है।
अच्छा मैम, ये तो आपने जो अभी तक के कार्य गिनाए, जो अब आप अगले जो जनता के बीच पहुंचेंगे पाँच साल के आगे के कार्य को लेकर, तो ऐसे कौन से जो है जनता को इस बार देखने को मिलेंगे मुद्दे आपकी तरफ से जो जनता के बीच पहुंचेंगे लेकर?
मैं विशेष तौर से बडकल के बारे में बोल सकती हूँ इसलिए कि मैं हर गली हर चप्पे से रूबरू रहती हूँ और मैं ये समझती हूँ कि अभी हमें नए बारी में हमें ज़्यादा काम जो करने की मुझे लगता है ज़रूरत है वो भी एक अभियान के रूप में, वो पानी है। और पानी तो पूरे हरियाणा और बल्कि आधे भारत की समस्या बना हुआ है और इसके साथ साथ एनवायरनमेंट है।
हमारा प्रयास रहेगा कि पानी के लिए एक जन अभियान चलाया जाए जिसमें वाटर हार्वेस्टिंग जिन घरों में आसानी से की जा सकती है वहाँ पे लोगों को समझाया जाए, लोगों को प्रेरित किया जाए कि ताकि लोग करवाएं। और इसके साथ साथ एनवायरनमेंट जो है वो एक बहुत बड़ा इशू है जो सीधे रूप से पानी से भी जा कर के जुड़ता है। जितने अधिक पेड़ होंगे और ख़ास तौर के पेड़ होंगे तो एक तो पॉल्यूटेड सिटी होने का भी एक जो हमें बार बार तगमा दिया जाता है उससे भी हम निजात पाने का प्रयास करेंगे। और जो कुछ बचे हुए काम, क्योंकि विकास एक सतत निरंतर चलने की प्रक्रिया का नाम है। जो सात साल पहले ट्यूबवेल लगा था आज वो बंद हो गया, जो दस साल पहले सड़क बनी थी आज वो टूट गई। तो जो ऐसे काम और आएंगे उनको भी कराते रहेंगे। और जो सबसे बड़ा नारा रहा, सबका साथ सबका विकास, हरियाणा एक हरियाणवी एक, और पारदर्शिता की सरकार, जनता ने इसको अपने आ, बिल्कुल पूरी तरह से मन से माना है और ये पारदर्शिता मनोहर लाल जी के नेतृत्व में आगे भी कायम रहेगी। और आ, जाति, धर्म, भाषा, प्रदेश, क्षेत्र और राजनीतिक दलों से ऊपर उठ करके विकास देने की कोशिश की जाएगी।
अच्छा मैडम, विपक्ष कह रहा है कि जो आपने पचहत्तर का आंकड़ा रखा है, पचहत्तर पार का, वो सिर्फ एक ख्वाबी पुलाव है या एक सपना देख रही है BJP की। सर क्या कहेंगे उन विपक्ष पर?
आ, मैं तो ये बात कहती हूँ कि विपक्ष के पास ये पूरा अधिकार है कि वो हमारे किसी भी शब्दों को कैसे भी ले लें, पर जो हमने पचहत्तर पार का आंकड़ा रखा है आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने, उसका फैसला जनता ने करना है। हम लक्ष्य तय करते हैं और जनता मोहर लगाती है। तो ये सारी चीज़ जो है जनता के बीच में है और जनता की जो राय बनेगी, जनता जिसे भी अपना सही व्यक्तित्व समझेगी, सही दल समझेगी, सही नेतृत्व समझेगी, जनता साथ देगी। और ऐसा दिखाई दे रहा है क्योंकि हरियाणा में ये पहली बार हुआ कि दस में से दस सीटें लोकसभा की आप जीत करके निकले हैं।
अच्छा मैडम, कांग्रेस की बात करूं या विपक्षी और पार्टियों की बात करूं, लगता नहीं है वो चुनावी मोड में है, क्योंकि जो कांग्रेस की है इस समय लगातार बिखराव की ओर है। इस बार जो पार्टी का जो BJP की टक्कर होगी वो किस किन पार्टियों से लग रहा है या फिर निर्दलीय उम्मीदवारों से इस बार?
मैं ऐसा है क्योंकि आप सीमा से बात कर रहे हैं और मैं जो भी आपको जवाब दे रही हूँ वो मेरे अपने निजी भावना भावनाएं हैं।
जी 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 जी।
देखिए, मैंने हमेशा लक्ष्य को साधने की कोशिश करी है और जब हम लक्ष्य साध रहे हैं तो हम ये नहीं देखते सामने से कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा। हम तो ये देख रहे हैं हमारा लक्ष्य क्या है और हमें उसके लिए कितनी मेहनत, कितने प्रयास और कितना पसीना बहाने की ज़रूरत है।
तो ये थी Seema Trikha जी, Badkhal विधानसभा क्षेत्र से विधायक, और जिनका कहना है कि BJP जो वादे करती है उनको पूरा करती है और इस बार भी जो जनता के बीच जाएंगे वो पुराने कामों को लेकर जाएंगे और जनता का विकास उनका अहम मुद्दा होगा। साथ ही उन्होंने कहा कि जो लक्ष्य BJP ने रखा है उसको बेहद वो करीब हैं और पहुंच जाएंगे और पार करके ही इस बार जो है हरियाणा में सरकार बनाएंगे। अभी की चर्चा में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए जुड़े रहिए पायनियर हरियाणा के साथ। नमस्कार।